नमस्कार, हमारे YouTube channel में आप सब लोगों का स्वागत है। तो कैसे हैं आप? I hope आप ठीक होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, क्योंकि इस चैनल से आपको बागवानी से रिलेटेड जानकारियाँ दी जाती हैं। तो प्यारे बागवान साथियों, तो आज हम आपको कुछ अपने ऑर्चर्ड के कुछ नज़ारे जो है दिखाने जा रहे हैं। जो है जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इस प्लांट में हमारे जो एप्पल सेटिंग हुई थी, काफ़ी अच्छी इसमें सेटिंग हुई थी। तो इसमें जो है साइज़ में काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो रही है। तो इसमें जो सेटिंग हमारे यहाँ पे हुई है, कहीं दो कहीं दो एप्पल्स लगे, कहीं तीन लगे हैं, हालांकि कहीं पांच भी लगे हैं। तो उसमें से एक जो है हमने निकाल दी, दो जो है निकाल दिया है, तो हमने फ़िलहाल उसको तीन में ही रखा है। तो ये है इस प्लांट की सेटिंग। हालांकि इसमें सेटिंग की जो हमारी वीडियो थी वो पहले भी आप देख चुके हैं, परंतु इस बार की जो वीडियो है हमारी वो इस बात पे है कि हमारी जो स्टेज है वो जो है हाफ वॉलनट आने वाली है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हाफ वॉलनट जो है हमारी स्टेज बहुत ही जल्द आ जाएगी। और इस बार मौसम काफ़ी अच्छा बना हुआ है, हालांकि कुछ दिनों पहले जो है बारिश भी हुई है, तो कहीं ना कहीं जो है बारिश से भी हमारे जो फ्रूट, हालांकि आजकल जो है जो सेल डिवीज़न का कार्य चला हुआ है, क्योंकि आजकल जो है सेबों में जो है सेल डिवीज़न होता है, ना कि सेल डेवलपमेंट होती है। वॉलनट स्टेज तक एप्पल में सेल डिवीज़न होती है, यानी कि कोशिकाओं का विभाजन। हमारे सेब के दाने में जितनी कर भी कोशिकाएं बनेंगी उससे हमारे को फ़ायदा है, क्योंकि पहले जितनी कर कोशिकाएं बनेंगी बाद में उन कोशिकाओं का विकास होगा। अभी जितनी कर कोशिकाएं बनेंगी, अभी कोशिकाएं बन रही है और वॉलनट के बाद उन कोशिकाओं का विकास होगा। मतलब कि सीधी जैसी बात है कि जितनी ज़्यादा जो है यहाँ पे सेल डिवीज़न होगा, जितनी ज़्यादा कोशिकाएं हमारे यहाँ पे बनेंगी तो फिर उन सभी कोशिकाओं का विकास होगा, मतलब कि जो एप्पल का साइज़ होगा वो बढ़ेगा। यही एक स्टेज है जहाँ अगर आप साइज़ बढ़ाने के ऊपर काम करना चाहते हैं तो यही एक हमारी स्टेज होती है वॉलनट से पहले कि इस स्टेज पे हमें जो है सेल डिवीज़न को बहुत ही बेहतरीन बनाना पड़ता है, जिससे जो है हमारा साइज़ जो है काफ़ी अच्छा बढ़ता है।
और हमारे इंडिया में जो है अभी जो cell division के लिए जो हमारे पास जो महत्वपूर्ण सोर्स है वो रहते हैं नाइट्रोजन भी अच्छा cell division का काम करता है। और नाइट्रोजन के बाद जो है calcium जो है एक बहुत ही अच्छा एक घटक है जो जो है एप्पल जो कि cell division में काफ़ी मदद करता है। calcium जो है इस स्टेज में आप जितना दे सकते हैं उतना ठीक रहेगा, क्योंकि cell division के लिए calcium का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप calcium की स्प्रे डाल रहे हैं तो calcium के साथ आपका boron डालना जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जो calcium की मूवमेंट में boron काफ़ी जो है सहायक होता है। अगर आप सिंगल calcium की अगर आप स्प्रे करेंगे तो जितनी ज़्यादा हमें उसकी मूवमेंट की ज़रूरत होती है वो उस तरह से मूव नहीं करता है, वो स्लोली वर्क करता है अगर आप सिंगल calcium की स्प्रे करते हैं। परंतु अगर आप उसके साथ boron या मैग्नीशियम कुछ ऐड करते हैं तो उसमें जो है काफ़ी मूवमेंट हो जाती है, जो calcium का अपटेक होता है boron जो है उसमें हेल्प करता है और इससे जो है हमारे पौधे को वो जल्दी मिल जाता है। हालांकि जो है मैंने जो पीछे स्प्रे की थी, मैंने जो एनर्जी बूस्ट की उस स्प्रे की थी, तो उसमें भी calcium है और कुछ एमिनो एसिड्स वगैरह है। तो आप देख सकते हैं उसका कंपोजिशन, आप नेट पे आकर सर्च करेंगे तो उसमें भी वो आ जाएगा। तो हालांकि मैंने उसकी स्प्रे की थी। तो कई अन्य प्रोडक्ट भी है, कैलीटेक हो गया या कुछ और अन्य प्रोडक्ट भी है, तो वो भी बहुत ही अच्छे जो है हमारे cell division में काफ़ी मदद करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।